जम्मू कश्मीर और हरियाणा में होने वाले विधानसभा चुनावों का ऐलान कर दिया गया है। मुख्य सूचना आयुक्त राजीव कुमार ने विधानसभा चुनावों का ऐलान किया है। हरियाणा में एक फेज में चुनाव कराए जाएंगे, वहीं तकरीबन एक दशक के बाद जम्मू कश्मीर में तीन चरणों में चुनाव कराए जाएंगे। बता दें कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटने के बाद और इसे केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिलने के बाद ये पहली बार विधानसभा चुनाव कराए जा रहे हैं। जम्मू कश्मीर में चुनाव, तकरीबन एक दशक के बाद जम्मू कश्मीर में चुनाव, अनुच्छेद 370 हटने के बाद और इसे केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा मिलने के बाद पहली बार विधानसभा चुनाव। जम्मू कश्मीर की 90 विधानसभा सीटों पर चुनाव, तीन चरणों में होगा विधानसभा चुनाव। 18 सितंबर को पहले चरण की वोटिंग, 25 सितंबर को दूसरे चरण की वोटिंग, 1 अक्टूबर 2024 को तीसरे चरण की वोटिंग, 4 अक्टूबर को होगी जम्मू कश्मीर में मतगणना। पहले फेज के लिए 20 अगस्त को जारी होगी अधिसूचना। दूसरे चरण के चुनाव के लिए 29 अगस्त को जारी की जाएगी अधिसूचना। तीसरे चरण के चुनाव के लिए 5 सितंबर को जारी की जाएगी अधिसूचना। पहले फेज के लिए पर्चा दाखिल करने की अंतिम तारीख 27 अगस्त, दूसरे फेज के लिए पर्चा दाखिल करने की अंतिम तिथि 5 सितंबर, तीसरे फेज के लिए पर्चा दाखिल करने की अंतिम तिथि 12 सितंबर 2024 है। पहले चरण के नामांकन वापस लेने की तिथि 30 अगस्त, दूसरे चरण के नामांकन वापस लेने की तिथि 9 सितंबर, 17 सितंबर को वापस ले सकेंगे तीसरे चरण के नामांकन। हरियाणा में भी विधानसभा चुनाव का मंच अब पूरी तरह से सज चुका है। चुनाव आयोग ने विधानसभा चुनाव की तिथियों का ऐलान कर दिया है। हरियाणा में चुनावी तारीखों का ऐलान। हरियाणा की 90 विधानसभा सीटों पर चुनाव, एक चरण में होगा हरियाणा में चुनाव। भाजपा और कांग्रेस ने कसी कमर। 1 अक्टूबर 2024 को हरियाणा में वोटिंग, 4 अक्टूबर को होगी मतगणना। पंजीकृत मतदाताओं की सूची जारी। हरियाणा में 2.01 करोड़ पंजीकृत मतदाता, लगभग 1.06 करोड़ पुरुष और पंचानवे लाख महिला मतदाता। राज्य में 4.52 लाख युवा पहली बार करेंगे अपने मताधिकार का प्रयोग। हरियाणा में पिचासी वर्ष से अधिक वरिष्ठ नागरिक 2.54 लाख, 1.5 लाख दिव्यांग मतदाता पंजीकृत। 100 साल से अधिक उम्र के 10,381 से अधिक मतदाता। विधानसभा चुनावों के लिए बनाए जाएंगे 20,629 पोलिंग स्टेशन, 7,000 शहरी तो 13,000 के करीब गांव देहात के क्षेत्र में बनेंगे पोलिंग स्टेशन। चुनाव आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुनावी तैयारियों के पूरे होने का दावा किया है और 4 October को मतगणना के बाद ये साफ हो जाएगा कि जम्मू कश्मीर और हरियाणा में किसकी सरकार बनेगी। डेस्क रिपोर्ट, Aaj Ki Khabar.